अस्सलाम वालेकुम। एटॉमिक एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रोस्कोपी, इसमें बात करें instrumentation of atomic absorption spectroscopy की। प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमने बेसिक इंस्ट्रूमेंट को डिस्कस कर लिया है। अगर बेसिक इंस्ट्रूमेंट में देखें तो सबसे पहली जो चीज़ आती है, देखो कोई भी स्पेक्ट्रोस्कोपी हो, कोई भी स्पेक्ट्रोस्कोपी उसमें सबसे पहली जो चीज़ होती है वो है रेडिएशन सोर्स। सबसे पहले क्या होता है? सोर्स ऑफ रेडिएशन, रेडिएशंस। अगर मैं बात करूं एटॉमिक एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रोस्कोपी की, तो इसमें दो सोर्स बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। कितने सोर्स इस्तेमाल किए जाते हैं? दो सोर्स को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अब वो दो सोर्स है कौन कौन से? एक है हमारे पास hollow cathode lamp, hollow cathode lamp, cathode lamp, इसको hcl भी कहते हैं, जिसको आज हमने डिस्कस करना है। इसके बाद सेकंड नंबर पे आ जाता है electrode less, electrode less discharge lamp, discharge lamp, इसको EDL भी कहते हैं। आज के लेक्चर में जो चीज़ हमने डिस्कस करनी है hollow cathode lamp. क्या चीज़ डिस्कस करनी है? Hollow cathode lamp. Head, इसकी हेडिंग दे दो hollow cathode lamp की, hollow cathode lamp, cathode lamp. अगर बात करें hollow cathode lamp की, इसको सिंपली रिप्रेजेंट किया जाता है hcl से। अगर एग्जाम में आ जाता है explain HCl in atomic absorption spectroscopy, तो घबराना चाहिए, hcl acid का नाम है, नहीं, hcl है hollow cathode lamp. और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें दो ही बेसिक चीज़ें आती हैं, पहले नंबर पे इसकी इंस्ट्रूमेंटेशन और सेकंड नंबर पे ये वर्क किस तरह करता है, यही दो बातें करेंगे। सबसे पहले इंस्ट्रूमेंटेशन की बात कर लेते हैं। इंस्ट्रूमेंटेशन ये मुश्तमिल किन किन चीज़ों पर है। देखें इंस्ट्रूमेंट अगर बात करूं तो बिल्कुल सिंपल से इंस्ट्रूमेंट है। देखो यहाँ पे हमारे पास बिल्कुल लकड़ी, यानी कि ये इंसुलेटर होता है। ये क्या हमारे पास होता है? इंसुलेटर। इसमें से करंट नहीं गुजर सकता, इंसुलेटर। अब इसके साथ हमने कनेक्ट की होती है शीशे की एक ट्यूब। कौन सी चीज़ कनेक्ट की होती है? शीशे की ट्यूब कनेक्ट की होती है। और शीशे की ट्यूब होगी हमारे पास, चलो थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं इसको। ये हमारे पास शीशे की ट्यूब है और आगे से हम इसको थोड़ा सा इस तरह कर देते हैं और यहाँ से सिर्फ रेडिएशन सिर्फ और सिर्फ इतने पार्ट से निकल सकती हैं। रेडिएशन के निकलने के लिए सिर्फ ये पार्ट है एग्जिट। और ये अमूमन बना होता है क्वार्ट्स का। ये किसका बना होता है? Q U A R T Z, quartz और पायरेक्स विंडो या फिर पायरेक्स का बना होता है, पायरेक्स विंडो। ये दोनों के दोनों भी ग्लास की तरह के होते हैं, तो ये क्वार्ट्स या फिर पायरेक्स विंडो का। इसके बाद इसमें एक एनोड होता है जो यूजुअली हम प्लाटिनियम का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। ये बिल्कुल एक बारीक सी वायर होती है। ये हमारे पास किस तौर पे काम कर रहा होता है? एनोड के तौर पे। ये हमारे पास क्या है? एनोड है, जो बिल्कुल बारीक प्लाटिनियम की वायर होती है। इसके बाद सेकंड नंबर पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे इसके इर्द गिर्द ना ग्लास की कवरिंग होती है। यहाँ पे ग्लास कवरिंग होती है और यहाँ पे हमारे पास कैथोड होता है। यहाँ पे क्या होता है? कैथोड। कैथोड ज़रा गौर कीजिए किस तरह का होता है। कैथोड अंदर से खाली होता है, बिल्कुल खाली। तो ये कैथोड क्या होगा? अंदर से बिल्कुल खाली होता है इस तरह का। ये हमारे पास क्या है? कैथोड है। ये हमारे पास क्या है? कैथोड है। अब कैथोड के अंदर, अब बात कर रहा हूँ कैथोड की, तो इसको मैंने बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ा होगा, इसको मैंने बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ा होगा। अब देखो ये अंदर से खाली है, इसलिए हम इसको नाम देते हैं hollow cathode lamp. क्या नाम दे रहे होते हैं? Hollow cathode lamp. क्यों दे रहे होते हैं? Because it is empty inside. ये अंदर से खाली होता है। क्या होता है? अंदर से खाली होता है। अब होता क्या है कि हमने जिस एलिमेंट का एनालिसिस करना है, सपोज किया मैं करना चाहता हूँ मैग्नीशियम का, तो आपने इसके अंदर, इस कैथोड के अंदर मैग्नीशियम एलिमेंट रखना है। यानी जो कैथोड होगा फिर मैग्नीशियम एलिमेंट का बना होगा। क्या होगा? मैग्नीशियम एलिमेंट का बना होगा। यानी इसके अंदर हमारे पास मौजूद होगा मैग्नीशियम एलिमेंट। अब यानी कि कैथोड हमारे पास उस एलिमेंट का बना होगा या उसके अंदर वो एलिमेंट मौजूद होगा जिसका हम एनालिसिस करना चाहते हैं। ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये क्या हमारे पास मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, कैथोड हमेशा उस एलिमेंट का बना होगा जिसका हम एनालिसिस करना चाहते हैं, जिसका हम क्या करना चाहते हैं? एनालिसिस। और इसके बाद इसके अंदर हमने कोई इनर्ट गैस डाली होती है। क्या चीज़ डाली होती है? Inert gas. अब इनर्ट गैस जो हम डाल रहे होते हैं वो दो में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं, या तो नियॉन यूज़ करेंगे या फिर आर्गोन यूज़ करेंगे, या फिर आर्गोन यूज़ कर, कर रहे होते हैं। और इन इनर्ट गैस का जो प्रेशर होता है ना, वो प्रेशर याद रखिएगा, ये तकरीबन देखें मुख्तलिफ बुक्स के अंदर मैंने देखा है, मुख्तलिफ बुक्स के अंदर मुख्तलिफ वैल्यूज़ मौजूद हैं। तो ये तकरीबन तकरीबन one to two M M of H G होता है, वन और टू टॉर कह लो या M M of H G कह लो, ये हमारे पास इसका प्रेशर होता है इस गैस का, यानी बहुत लो प्रेशर होता है। ये था जी सारी की सारी Construction. अगर Construction समझ आ गई है ना, बात वर्किंग कोई ज़्यादा मुश्किल बात नहीं है, सही है। Construction किस किस कौन कौन सी चीज़ें हैं? It is consist of, it is consist of, ये किन किन चीज़ों पर मुश्तमिल होता है। पहले नंबर पे आ ग्लास ट्यूब, हमारे पास एक ग्लास की ट्यूब होती है, पूरी की पूरी किसकी बनी हुई है? A glass tube a glass tube, एक ग्लास की ट्यूब है। इसके बाद a platinum anode, a platinum anode. Anode क्यों कह रहे हैं? Because it is connected to the positive terminal of battery. इसके बाद a hollow cathode, a hollow cathode, इसी वजह से हम इसको कह रहे होते हैं hollow cathode lamp, hollow cathode. और याद रखिएगा hollow cathode बना किस मटेरियल का होता है, इसका मटेरियल क्या होता है, इसका मटेरियल याद रखिएगा जिस एलिमेंट का आप एनालिसिस करना चाहते हो उसी एलिमेंट का मटेरियल होगा। मटेरियल क्या होगा हमारे पास, क्या मैं वर्ड लिखूं, those material is made up of, चलो ये इस तरह कर लो, material is made up of that element, ये उस एलिमेंट का बना होगा, that element whose analysis which we want to analyze, which we want to analyze, want to analyze, जिसका हम एनालिसिस करना चाहते हैं। बस ये सिंपल सी बात याद रखिएगा, जिसका हम एनालिसिस करना चाहते हैं। मतलब मैं मैग्नीशियम का करूँगा तो यहाँ पे मैग्नीशियम होगी, मैं कॉपर का करूँगा तो ये कैथोड कॉपर का बना होगा, अगर मैं आयरन का करना चाहता हूँ तो ये एनोड आयरन का होगा। बस ये सिंपल सी बात याद रखनी है। इसके बाद वाली जो चीज़ें हैं वो भी लिख लेते हैं। एन ओपनिंग वेयर ना, या फिर एग्जिट कह लो, सही है, an exit slit made up of quartz और पायरेक्स विंडो। एन एग्जिट जहाँ से रेडिएशन बाहर की तरफ आती है, exit made up of, made up of Pyrex और quartz window, Q U A R T Z, quartz window, या फिर वो क्वार्ट्ज विंडो की बनी होगी। इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ है, नेक्स्ट क्या है, हम इसके अंदर एक गैस फिल की होती है, वो गैस हमारे पास यूजुअली इनर्ट गैस होती है, उसका प्रेशर क्या होता है ये लिखना है। An inert gas, a inert gas, inert gas कौन सी है, helium and neon is filled, is filled inside, ये हमने इसके अंदर भरी है, इनसाइड the glass, ये ग्लास है हमारे पास, इसके अंदर हमने भरी होती है, या लैंप कह लो, लैंप के अंदर हमने भरी होती है। इसके अलावा हमारे पास I think सारी की सारी चीज़ें हमने एक्सप्लेन कर दी हैं। अब इसके बाद आ जाती है हमारे पास वर्किंग। ये वर्क किस तरह करता है, किस तरह रेडिएशन को एमिट कर रहा होता है। वर्किंग हेडिंग दे दो वर्किंग की। अब यहाँ पे जैसे आप तकरीबन तकरीबन 400 वोल्ट करंट देते हो, तकरीबन तकरीबन 400 वोल्ट ऑलमोस्ट कह रहा हूँ, सही है, तो वो 300 से 400 वोल्ट के दरमियान दरमियान दिया जाता है। 400 वोल्ट करंट दोगे ना, या वोल्टेज को अप्लाई करोगे, तो हमारे पास जो आर्गोन गैस है ना, यहाँ से आयोनाइज होना शुरू हो जाती है।
आर्गोन गैस क्या होनी शुरू हो जाएगी, ऐसा ऐसा आयोनाइज होना शुरू हो जाएगी, यानी कि इसके वैलेंस शेल कंप्लीट होता है, आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, ये अपने आखिरी शेल में से एक इलेक्ट्रॉन को निकाल देती है। जैसे ये एक इलेक्ट्रॉन को निकालेगी, इसके ऊपर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल गया। अब ये जो पॉजिटिव चार्ज होता है, क्योंकि इसके ऊपर पॉजिटिव, अगर एक एटम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ रहा है तो ये किसकी तरफ मूव करेगा, ये हमेशा मूव करता है कैथोड की तरफ। कैथोड के सरफेस के ऊपर जाकर स्ट्राइक करता है। देखो ये हमारे पास कैथोड है, कैथोड के ऊपर हमारे पास बना किस एटम का हुआ है जिसका हम एनालिसिस करना चाहते हैं। मैं कहता हूँ कोई भी मेटल है, ये मेरे पास एक मेटल है, जैसे ही ये आयन आके, क्योंकि इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है इस कैथोड के ऊपर, मैं इसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, कैथोड के ऊपर कौन सा चार्ज है, नेगेटिव है। या जैसे ही आके आर्गोन प्लस इसके ऊपर आके टकराता है, टकराने के बाद खुद जाके उसकी जगह पे जुड़ जाता है और इसको बाहर निकाल देता है। इसको क्या करेगा, खुद आके इसकी जगह पे जुड़ गया और इस एटम को या, या फिर जो मेटल एटम है इसको बाहर निकाल दिया। अब बात देखो, एक आर्गोन आयन तो नहीं पैदा हुआ, बहुत सारे आर्गोन आयन पैदा होंगे, वो सेम काम करेंगे, वो जाके कैथोड की सरफेस के ऊपर टकराते हैं, टकराने के बाद उस मेटल एटम को बाहर निकाल देते हैं। अब उनमें से कुछ मेटल एटम एक्साइटेड स्टेट में निकल रहे होते हैं। किस स्टेट में निकल रहे होते हैं, एक्साइटेड स्टेट में। एक्साइटेड स्टेट, एक्साइटेड स्टेट का मतलब क्या है, मैं अगर बात करूं मैग्नीशियम की, मैग्नीशियम के वैलेंस शेल में हमारे पास ये काम होता है, उसका एक इलेक्ट्रॉन आउटर शेल में चला जाता है, ये होता है एक्साइटेड स्टेट। जब ये दोबारा फिर इनर शेल में आएगा तो कुछ ना कुछ रेडिएशन को एमिट करेगा, कुछ ना कुछ रेडिएशन को एमिट कर रहा होता है, और यही रेडिएशन यहाँ से बन के बाहर की तरफ आ रही होती हैं। यानी ये जो मेटल एटम यहाँ से उतरते हैं उनमें से कुछ एटम्स एक्साइटेड स्टेट में चले जाते हैं और वही एटम रेडिएशंस को एमिट कर रहे होते हैं, और यही हम उसी एलिमेंट के एनालिसिस के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं। सही, यही हमारे पास वर्किंग है, इसी चीज़ को हम यहाँ पे लिखेंगे। When potential difference, potential difference, जब हम पोटेंशियल डिफरेंस को अप्लाई करते हैं, potential difference of 400 volt is applied, is applied, then argon gas ionize. अगर हमने आर्गोन गैस यूज़ किया तो वो आयोनाइज हो जाएगी, सही है। अब जैसे ही आर्गोन गैस आयोनाइज हो गया, पॉजिटिव आयन आ गया, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया, ये कैथोड की सरफेस के ऊपर जाकर टकराएगी, वहाँ से मेटल एटम को इजेक्ट कर देती है, निकाल देती है। सही, क्या करता है, मेटल एटम का एक क्लाउड पैदा होता है, जिसको इस प्रोसेस को हम स्पटरिंग का नाम दे रहे होते हैं। चलो, when these ion, these ion strike, जब ये आके टकराते हैं with the surface of, with the surface of cathode, cathode की सरफेस के ऊपर आके टकराते हैं, it produce, it produce a cloud of, a cloud of atoms. ये इन एटम्स का या मेटल एटम का लो, metal atoms, cloud of metal atoms. ये मेटल एटम्स का क्लाउड पैदा करते हैं, सही है। वही क्लाउड जो मेटल एटम का पैदा हो रहा होता है उसमें कुछ एटम एक्साइटेड स्टेट में होते हैं। Clouds of metal atom, this process called, this process, इस प्रोसेस को क्या नाम दे रहे होते हैं? प्रोसेस इज कॉल्ड स्पुटरिंग। इसको क्या नाम दे रहे हैं? स्पुटरिंग का नाम दे रहे हैं। बाद में स्पुटरिंग क्या होती है ये भी आ जाता है। स्पुटरिंग क्या होती है कि हमारे पास आर्गोन गैस का जो आयन बना है वो जाके ऑपोजिट चार्जेस होने की वजह से एक दूसरे खींचते ही जाके किसी सतह को टकराते, टकराने के बाद यहाँ से जो मेटल एटम पैदा हो रहे होते हैं इस प्रोसेस को स्पुटरिंग कहते हैं। क्या नाम दे रहे होते हैं इसको प्रोसेस को? स्पुटरिंग का नाम दे रहे होते हैं। अच्छा, ये मेटल आयन तो पैदा हो गया, एटम हो गए। इनमें कुछ मेटल एटम ऐसे होते हैं जो कि एक्साइटेड स्टेट में होते हैं, जो किस फॉर्म में होते हैं? एक्साइटेड स्टेट में होते हैं, और वही एटम हमारे पास रेडिएशन को एमिट करते हैं, वही सोर्स ऑफ रेडिएशन होता है। Some of these atoms, some of these atoms, इनमें से कुछ एटम्स आर प्रेजेंट, मौजूद होते हैं in excited state, in excited state, excited state में मौजूद होते हैं, एंड दे एमिट, और वही एटम एमिट कर रहे होते हैं, एमिट रेडिएशंस। ये एटम रेडिएशंस को एमिट करेंगे which are the source of, which are the source of radiation. यही हमारे पास source of radiation, source of radiation, और यही हमारे पास रेडिएशंस का सोर्स होता है। लो ये था जी हमारे पास hollow cathode lamp या HCl। सिंपल सिंपल बातें याद रखिए, Construction क्या है, वर्किंग क्या है, ख़त्म। डायग्राम लॉन्ग क्वेश्चन आता है, बहुत इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है। प्रीवियस ईयर में अगर देखा जाए एमएससी में तो वो ये लॉन्ग क्वेश्चन आ चुका है। इसको आपने अच्छे तरीके से याद करना है। बहुत आसान टॉपिक है, अगर समझ के पढ़ोगे आसान है, अगर इसको रट्टा लगाना शुरू कर दिया तो समझ नहीं आएगा। हाँ, रट्टा लग जाएगा, सिर्फ Construction याद करो, बाकी वर्किंग आसान होती है। तो इसका स्क्रीनशॉट लाजमी ले लीजिएगा। यही हमारे पास आज के लेक्चर में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।